जेकेएएस अधिकारी अब्दुल रशीद कोहली को रिलीजियस सेंटिमेंट्स को हर्ट करने के लिए पहले ही सस्पेंड कर दिया जा चुका है। और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की बात करें, उन्होंने जो है एक कमेटी का गठन भी किया है जो अपनी रिपोर्ट 15 दिनों के भीतर सौंपेगी। दर्शकों, आपको ये भी जानकारी दे दें कि इसी केस पर संजीदगी का परिचय देते हुए केस रजिस्टर कर लिया गया है, FIR रजिस्टर कर ली गई है। इंडियन पेनल कोड की बात करें, इंडियन पेनल कोड की सेक्शन 295 ए और 153 ए के तहत FIR रजिस्टर की गई है, केस को रजिस्टर किया गया है। जी हाँ, किसी को भी ये राइट नहीं दिया जाता कि वो किसी के भी सेंटिमेंट्स के साथ खिलवाड़ कर सके। और जिस तरह से अब्दुल रशीद की बात करें, एक सरकारी अधिकारी होने के नाते उनका ये फ़र्ज़ बनता है कि जो सरकारी वायलेशन हुई है उसके तहत उन्हें माफ़ी मांगनी चाहिए थी, लेकिन फ़िलहाल ऐसा कुछ भी सामने नहीं आया कि इस अधिकारी ने जो है किसी भी तरह की कोई भी माफ़ी मांगी हो। और अगर इंक्वायरी की बात करें तो इंक्वायरी जो है वो की जा रही है, इन्वेस्टिगेशन की जा रही है, केस रजिस्टर हो चुका है और अधिकारी को जो है सस्पेंड भी कर दिया गया है। और किसी भी अधिकारी की अगर हम बात करें, जिस तरह से सर्विस लॉ की बात करें, सर्विस रूल्स की बात करें, तो सर्विस रूल के अकॉर्डिंगली भी जो है राइट नहीं दिया जाता है कि इस तरह की कोई भी टिप्पणी किसी भी व्यक्ति के खिलाफ, किसी भी कम्युनिटी के खिलाफ की जाए। दर्शकों, आपको बता दें कि एक कर्मचारी की ओर से शाकाहारी भोजन मांगने पर कोहली ने आपत्तिजनक टिप्पणी की थी और इस शिकायत में जो आरोप सामने आए उससे धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंची थी और यहां तक कि नौकरी से निकालने की धमकी भी दी गई थी। और शिकायतकर्ता ने यह कहा था कि अगर अधिकारी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई तो वह स्वयं नौकरी से इस्तीफा दे देंगे। और अब्दुल रशीद कोहली की टिप्पणी के बाद जो है प्रशासन ने संजीदगी का परिचय दिया, मुस्तैदी का परिचय दिया और तत्काल ही जो है ऑर्डर पास कर दिया, जिसमें अब्दुल रशीद कोहली को सस्पेंड कर दिया, कमेटी का गठन किया और बाद में FIR रजिस्टर की गई है। इसी के साथ करण सिंह और मुझे यानी रितेश गुप्ता को दीजिए इजाज़त।